Hello friends, welcome to my channel. आज हम सेव बनाने वाले हैं जो बहुत ही मुलायम और कुरकुरी बनने वाली है। यहाँ मैं तीन कटोरी बेसन के हिसाब से एक कटोरी में आधा चम्मच इस तरह से मैं नमक मिलाने वाली हूँ। आप अपने स्वाद अनुसार मिला सकते हैं। यहाँ आधा कटोरी मैंने तेल लिया हुआ है और इसमें थोड़ी सी हमें हल्दी डालनी है, आधा चम्मच, और इसमें एक कटोरी पानी मिला देना है। ये एक कटोरी पूरा भर के पानी हमने मिला दिया और अब हमें मिक्सी चला लेनी है और इस घोल को निकाल लेना है। बस हमें मिक्स कर लेना है इसे अच्छी तरह से। अब तीन कटोरी हमें इसमें बेसन मिला देना है, यानी चने की दाल का आटा, यानी आधा कटोरी तेल, एक कटोरी पानी और तीन कटोरी बेसन और एक कटोरी बेसन में आधा चम्मच नमक। इस तरह से हमारा नाप होगा और थोड़ी सी हल्दी। इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये सेव बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे आप चाट, भेल, सेव पूरी, पानी पूरी में भी खा सकते हैं और ऐसे भी खा सकते हैं। ये हमारा घोल रेडी हो गया है। अब हमें इसे सांचे में भर लेना है। सांचे में भरने से पहले हमें सांचे में थोड़ा सा तेल लगा लेना है। बाद में चम्मच से इस तरह हमें इसमें डाल देना है घोल को। और फिर जब तेल गर्म हो जाए, यह भी तेल में थोड़ी सी कसक बाकी है, लगभग दो मिनट की, क्योंकि एकदम से ये ऊपर नहीं आया। जब तेल गर्म हो जाए तब हमें डालना है और गैस हमें तेज़ रखनी है, बिल्कुल तेज़ गैस पर ये डालना है। और जब हम इसे पलटाएंगे, अब ये देखो जम गया है अच्छी तरह से, अब ये टूटेगा नहीं। अब हमें गैस धीमी कर देनी है। देखिए ये अब टूट नहीं रहा है, दबा के देखना है इस तरह से झारे से। कांटा चम्मच लेनी है एक, गैस को हमने धीमी कर दिया अब, और इस तरह से धीरे से पलटा देना है। लेकिन डालते समय हमें गैस तेज़ रखनी है और पलटाने से पहले गैस को धीमी कर लेनी है। अब ये हो गया। अब इसी तरह से हमें दूसरी बार डालने से पहले गैस को तेज़ कर लेना है और ये टुकड़े सारे निकाल लेने हैं। अब तेल गर्म हो जाए तो हमें डालना शुरू करना है। इस तरह हमें डाल देना है। मेरे पास यही सबसे बारीक वाला सांचा था, इससे बारीक सेव का सांचा मेरे पास नहीं है। यदि आपके पास इससे बारीक हो तो और अच्छी सेव बनेगी। अब हमने गैस धीमी कर दी। अब हमें इसे पलटा लेना है।
ये जो बुड़बुड़े आ रहे हैं वो बंद हो जाए, यानी हो चुकी है सेव। इसी तरह हमें सारी सेव निकाल लेनी है। और ये सेव बच्चों को भी बहुत अच्छी लगती है। तो आप ये सेव बनाइए, खाइए और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।